नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम इस video में बात करने वाले हैं anganbadi Bharti 2024 के बारे में। दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी ज़िले में रहते हैं तो दोस्तों आपके लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि यहाँ पर तेईस हज़ार सात सौ तिरपन आंगनबाड़ी भर्ती निकली है। दोस्तों इस video में हम जानेंगे कि किस ज़िला में जो भर्ती निकली है और उसके बाद जो भर्ती निकली है उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और इसकी लास्ट डेट कब है। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा है महिलाओं के लिए बड़ी खुशखबरी, जो महिलाएं आंगनबाड़ी भर्ती में जॉब करना चाहती हैं उनके लिए सरकार ने आंगनबाड़ी भर्ती जो है निकाली है। अगर आपने अभी तक आंगनबाड़ी भर्ती में आवेदन नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके घर महिला है तो आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, उसकी आवश्यकता होगी, क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, ये सब यहाँ पर जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करें डॉक्यूमेंट्स के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले आपके पास जो आधार कार्ड है वो आपका आधार कार्ड होना चाहिए। जहाँ से आप आवेदन करेंगे वहीं का आपका आधार कार्ड होना चाहिए, आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए, क्योंकि मोबाइल नंबर से ही आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों जो महिला है जिनका फॉर्म पड़ेगा उनका जाति प्रमाण पत्र भी होना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों उनके पति का, अगर महिला है जिसकी शादी हो रही हो गई है तो उनके पति का आय प्रमाण पत्र लगेगा। अगर कोई ऐसी महिला जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई है तो जो आय प्रमाण पत्र है उनके पिता का प्रमाण पत्र लगेगा। उसके बाद दोस्तों साथ ही साथ जो महिला है जो आवेदन करेंगी उसका निवास प्रमाण पत्र लगेगा और जो भी उन्होंने अपनी योग्यता प्राप्त की है, चाहे high school, inter, BA, final जो भी है, उसके साथ ही जो योग्यता है वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करते समय दी जाएगी। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा है प्रदेश में कुछ ज़िलों में आंगनबाड़ी भर्ती के लिए आवेदन करने की आज जो है वो अंतिम तिथि है। इच्छुक उम्मीदवार नीचे जिले का नाम देखकर तुरंत आवेदन कर दें। इस भर्ती के माध्यम से कुल मैंने आपको बताया तेईस हज़ार सात सौ तिरपन आंगनबाड़ी भर्ती जो है वो दो हज़ार सात सौ तिरपन आंगनबाड़ी भर्ती यानी पद हैं। उत्तर प्रदेश जिले जिला कार्यक्रम अधिकारी आज एक अप्रैल को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर, देखिए जिलों की बात करें तो मुजफ्फरनगर, एटा, लखनऊ, कौशाम्बी और बस्ती जिलों में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया बंद करने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर आप आवेदन नहीं करेंगे तो जो आवेदन की प्रक्रिया है वो बंद हो सकती है जल्द से जल्द, जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। फिलहाल दोस्तों यूपी के जो ज़िले हैं उन सभी ज़िलों में कुछ ना कुछ भर्ती ज़रूर निकाली गई हैं। उसके बाद इन ज़िलों से संबंधित उम्मीदवार ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो तुरंत भर दें। अगर आप मुजफ्फरनगर, एटा, लखनऊ, कौशाम्बी और बस्ती ज़िले से हैं तो आपने अगर फॉर्म नहीं भरा है तो आप इसका फॉर्म ज़रूर भर दें। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कहाँ से आपको फॉर्म भरना है। देखिए यहाँ पर दिया गया है यूपी anganbadi Bharti डॉट इन। इस वेबसाइट पर आज आप जाएंगे तब आप जो है यहाँ पर आवेदन करेंगे। ज़िले के आधार पर एक, दो, तीन या पाँच अप्रैल तक आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ज़िले के अनुसार ही यहाँ पर जो आवेदन की प्रक्रिया है, जो डेट है, जो डेट है आवेदन करने की, वो ज़िले के अनुसार ही रखी गई है। उसके बाद इस बम्पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया तेरह मार्च से शुरू हुई और आवेदन की अंतिम तिथि ज़िले भर में अलग-अलग है, यानी जो अंतिम तिथि है वो ज़िले में अलग-अलग है। इस बम्पर भर्ती का भर्ती जो है अभियान के माध्यम से उत्तर प्रदेश के विभिन्न ज़िलों में कुल तेईस हज़ार सात सौ तिरपन आंगनबाड़ी पद जो हैं वो भरे जाएंगे, यानी तीस हज़ार सात सौ तिरपन पद अभी खाली है, उन्हीं का आवेदन मांगा गया है। अगर बात करें आयु सीमा के बारे में तो आवेदन, आवेदन के समय उम्मीदवार की जो आयु है वो 18 से लेकर 35 बीस की होनी चाहिए। ऊपर की आयु में छूट लागू है। अगर आपकी उम्र जो है 35 से ऊपर है और आप इसमें एलिजिबल है तो आपको छूट भी मिल सकती है। उसके बाद दोस्तों बात करें शैक्षिक योग्यता के बारे में तो आवेदन करने वाली महिला उम्मीदवार किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या बोर्ड से बारहवीं इंटरमीडिएट परीक्षा पास की, की हो। उसके बाद केवल महिलाएं उम्मीदवार ही इस भर्ती में आवेदन के पात्र हैं। विशिष्ट वर्ण आधारित आवश्यकताओं, वेतनमान, आरक्षण छूट और अन्य विवरणों के लिए जिले भर में जो है नोटिस देख सकते हैं। तो दोस्तों यह जो भर्ती है वो सभी ज़िलों में निकाली गई है, यानी यूपी के जो ज़िला हैं सभी ज़िलों में भर्ती कुछ ना कुछ भर्तियां निकाली गई हैं। अगर आप कहीं से हमारे ये video देख रहे हैं तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैंने यहाँ बताया है कि जो वेबसाइट है वो यूपी आ, आंगनबाड़ी वेबसाइट है दोस्तों, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं कि आपके ज़िले में कितनी भर्तियाँ निकाली गई हैं। कि आप उस ज़िले से रहते हैं तो आपके आंगनबाड़ी जो केंद्र है वहाँ पर किसी महिला का चयन हुआ है या नहीं हुआ है या चयन होने वाला है। तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं यूपी anganbadi Bharti डॉट इन की वेबसाइट पर। दोस्तों आशा करता हूँ आपको video पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें। दोस्तों फिर मिलेंगे नेट टॉपिक video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।